हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के बड़ी अपडेट आ रही है न्यूज़पेपर में, अमर उजाला के न्यूज़पेपर में। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों अपडेट की मेन हेडिंग की, तो आप सभी लोग देख सकते हैं एससी एसटी विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति के लिए दोगुनी होगी आय सीमा। जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं उन सभी स्टूडेंट्स की जो आय सीमा थी उसको दोगुनी कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों इसमें जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए भी कुछ आय सीमा बढ़ाई गई है, उसके बारे में भी बात की गई है। तो चलिए देखते हैं पूरी अपडेट क्या दिया गया है। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। जितने भी लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वे सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक अपडेट आप सभी लोगों को सबसे पहले मिले। टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दीजिए, समाज कल्याण विभाग पांच लाख रुपए सालाना आय सीमा का प्रस्ताव कर रहा है तैयार। ठीक है, मतलब भाई समाज कल्याण विभाग अब एससी एसटी कैंडिडेट के लिए पांच लाख रुपए आय सीमा को मतलब बढ़ाने के लिए इसकी तैयारी कर रहा है। चलिए विस्तार से देखते हैं। लखनऊ से एक खबर है, छात्रवृत्ति योजना का लाभ लेने के लिए अनुसूचित जाति व जनजाति के विद्यार्थियों के लिए आय सीमा बढ़ाकर पांच लाख रुपए सालाना की जाएगी। अभी यह ढाई लाख रुपए हैं। समाज कल्याण विभाग इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है। जुलाई तक प्रक्रिया पूरी होने की उम्मीद है। ठीक है भाई, जुलाई तक प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, यानी कि आने वाली अगली सत्र जो आप लोग का है 2024-25 का स्कॉलरशिप का, उसमें आप सभी लोग की एससी एसटी कैंडिडेट के लिए सालाना आय सीमा पांच लाख रुपए दिखाई दे सकता है। ठीक है, उसके बाद में प्रदेश में हर साल अनुसूचित जाति व जनजाति के करीब जो है तेरह दशमलव पांच लाख विद्यार्थी छात्रवृत्ति और भरपाई योजना का लाभ पाते हैं। केंद्र सरकार योजना का लाभ पाने वालों के लिए सालाना आय सीमा बढ़ाने पर विचार कर रही है, इसलिए यूपी के समाज कल्याण विभाग ने भी आय सीमा बढ़ाने का प्रस्ताव तैयार किया है। ठीक है, विभागीय अधिकारियों का कहना है कि आय सीमा पांच लाख रुपए करने से जो है वो डेढ़ से दो लाख विद्यार्थी लाभान्वित होंगे, यानी कि अगर सालाना आय पा-, पांच लाख तक किया जाएगा तो लगभग डेढ़ से दो लाख स्टूडेंट्स जो है और स्कॉलरशिप प्राप्त कर पाएंगे एससी एसटी कैंडिडेट का। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें सामान्य और पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के विद्यार्थियों के लिए, तो इनकी जो आय सीमा है वो दो लाख रुपए से बढ़ा करके ढाई लाख रुपए किए जाने पर विचार किया जा रहा है। ठीक है, तो इनकी जो है दो लाख से बढ़ा करके ढाई लाख रुपए किए जाने की विचार किया जा रहा है सामान्य यानी जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के बड़ी अपडेट। इस अपडेट के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी दोस्तों ये अपडेट आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किस नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन या जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।